Question number 21 है, the anti-derivative of this equals, तो anti-derivative basically means हमें integral find करना है, तो root x plus 1 upon root x dx, तो ये हमें integrate करना है, तो क्या करेंगे हम सबसे पहले, of course power को इस तरह से लिखेंगे, और ये उपर जाएगा तो इसकी power इस तरह से हो जाएगी, minus half, अब इससे हम integrate करेंगे, तो हम क्या करते हैं, power में 1 plus कर देते हैं, और वही चीज नीचे आ जाती है, यही यहाँ पर करेंगे, power में 1 plus करेंगे, और यही जो power है, सारी वो नीचे आ जाएगी, and of course इसमें c हम add कर देंगे, अब x की power 3 upon 2 upon 3 upon 2 ये हो गया है, x की power 1 upon 2 ये है, और 1 upon 2 इसको अगर हम simplify करें, तो of course ये 1 upon 2 आता है, c, ठीक है, ये हो जाएगा, 2 उपर जाएगा, तो 2 upon 3, x power 3 by 2, और ये 2 उपर जाएगा, तो 2 x power 1 upon 2, and plus integral constant ये, तो ये कौन सा option correct है, well, option c correct है, question number 22 है, यहाँ पर ये given है, और हमें f of x find करना है, ओके, तो एक बात ध्यान लखो, अगर हमारे पास ये given है, कि किसी function का derivative, यानि मान लो की f dash x हमारे पास कुछ है, मान लो की ये है x plus 5, और हमें find करना है, कि वो function क्या है, तो हमें इसका integration हमें करना होगा, या अगर हम दूसरी form में ये कहें, कि अगर हमारे पास d upon dx है, यानि किसी function का derivative है, और हमें वो function निकालना है, तो हमें क्या करना पड़ेगा, देखो dx सो उधर चला जाएगा, ऐसा हो जाएगा न, और अब ये d हटानी के लिए हम integrate करते हैं, तो यानि किसी function का derivative ये है, तो अगर हमें वो function find करना है, तो हमें यहाँ पर integrate करना होता है, इसलिए integration को हम anti-derivative भी कहते हैं, ठीक है, इस बात को ध्यान रखो, और अब हम ये question करते हैं, और यहाँ पर गिवन है, ये जो चीज़े इसका अब use हम बात में करेंगे, ये c निकालने के काम आएगा, जो c आता है न, integral constant, ओके, तो simply यहाँ पर अगर हम ये लिखें, तो ये हो जाएगा 4x3, इसको अब लिख के आ जाते हैं, integration करने में आसा नहीं रहेगी, dx, और अब ये d हटाएंगे हम यहाँ से, तो ये integration का sign लग जाता है, ये है, यहाँ तक clear है, ये important part था, आगे तो आसान है, अब ये जो है, हम उपर 1 plus करते हैं, और नीचे यही power 4 नीचे आ जाती है, I am sure आपको अभी तक तो ये पता चले यहाँ होगा, minus 4 plus 1 करेंगे, तो minus का 3 आता है, और वही minus 3 नीचे आ जाएगे न, of course, constant तो आएगा ही, 4 से 4 कटा, minus 3 से minus 3 कटा, और हमारे पास आएगा ये, इसको अगर हम नीचे लिखके आ जाएं, तो ये हो जाएगा, और अभी तक की कहानी ये है, तो अभी तक सब समझ आ गया, और अब जो इसमें additional information गिवन है, ये, ये C ही निकालने में help करेगी हमारी, तो देखो, X के जगर पे 2 पूट करते हैं, तो f of 2 हो जाएगा, 2 power 4, plus 1 upon, 2 power 3, plus C, तो ये है 0, और ये हो जाएगा, 16, plus 1 upon 8, 0 क्यों है, क्योंकि f of 2 जिरो दिया है, है न ये, तो 0 हो जाएगा, यहाँ पर ये उपर जाएगा, तो 128, plus 1, 139, 129 upon 8, plus C, और यहाँ से C आ जाएगा, minus 129 upon 8, और अब C की value का हम, पूट करेंगे, इसमें, तो f of x हो जाएगा, x power 4, plus 1 upon x power 3, minus 129 upon 8, तो आप देख सकते हैं, कौन सा option correct है, option A correct है, और राइट,